Hello Doctors, ये मेरे यानी डॉक्टर SAMEEN MANSURI के metaphorical meaning of mind rubrics का थर्टी थर्ड वीडियो है। इस वीडियो के दोनों rubrics delusions, imaginations, hallucinations, illusions, head is surrounded by fire और sword hanging over head doctor Kent की रेपर्टरी में दिए गए हैं और इन दोनों में सिर्फ AMMONIUM MURIATICUM दवाई दी गई है। DELUSIONS, Imaginations, Hallucinations, Illusions, इन चारों टर्म्स के डिफरेंसेस को मैंने अपने हायोसैमस के video DELUSIONS CHASING AND DRIVING PEACOCKS में एक्सप्लेन किया है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं। हेड हेड ह्यूमन बॉडी के अपर पार्ट को कहते हैं जिसमें ब्रेन मौजूद होता है, जिससे हम बातों को एनालाइज करते हैं और उसके अनुसार फैसले लेते हैं। इसी तरह जब कोई इंसान किसी एक्टिविटी का इंचार्ज होता है तब उसे भी हेड कहा जाता है। एग्जाम्पल, हेड ऑफ डिपार्टमेंट, जिसका मतलब है कि इस डिपार्टमेंट के सारे डिसीजंस वो एक व्यक्ति ही लेता है। सराउंडेड, इस शब्द का मतलब है किसी व्यक्ति या वस्तु को चारों तरफ से घेर लेना ताकि उस घेरे से बाहर जाना या बच निकलना मुश्किल और लगभग नामुमकिन हो जाए। FIRE, इस शब्द का मतलब है आग या अग्नि, जिसमें पांच फीचर्स होते हैं। पहला, आग एक ऐसी शक्ति है जो अपने संपर्क में आने वाली हर चीज को जलाकर राख कर देती है। यानी FIRE एक डिस्ट्रक्टिव पावर है जिससे ठंड के मौसम में रोशनी और गर्मी तो मिलती है, लेकिन उसके करीब जाने पर व्यक्ति या वस्तु जल जाता है। दूसरा, किसी स्ट्रॉन्ग डिजायर, पैशन या इमोशन के लिए भी FIRE शब्द यूज किया जाता है, जैसे प्यार की आग, नफरत की आग या गुस्से में आग बबूला होना। तीसरा, इंटेंस एडवर्स क्रिटिसिज्म के लिए इंग्लिश लैंग्वेज में FIRE शब्द यूज किया जाता है। इसी तरह जब किसी को जॉब से निकाला जाता है तब भी FIRE वर्ड यूज किया जाता है। एग्जाम्पल, बॉस ने क्लर्क को फायर किया। चौथा, FIRE चीज़ों को प्योरीफाई करने में काम आता है। आग में डाले जाने पर गोल्ड या सोना तपकर कुंदन बन जाता है। यानी FIRE से तकलीफ होने के बावजूद गोल्ड की इम्प्योरिटीज आग में नष्ट हो जाती है, जिससे वो खरा सोना कहलाता है।
और पांचवा, FIRE शब्द ट्रायल बाय ऑर्डियल के लिए यूज किया जाता है। हिंदी में कहें तो अग्नि परीक्षा, जिसका अर्थ है खुद को सही और बेगुनाह साबित करने के लिए किसी बहुत तकलीफ और टॉर्चर देने वाली स्थिति का सामना करना। SWORD, इस शब्द का मतलब है तलवार, यानी एक लंबा तेज धार वाला हथियार जो काटने या कत्ल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Hanging Over, इस टर्म का मतलब है ऊंची पॉइंट से किसी चीज को लटकाना। ऐसे में वो चीज़ हवा में लटकती रहती है क्योंकि उसे नीचे से कोई सपोर्ट नहीं मिलता। इस कंडीशन में ऊंची पॉइंट से अटैच्ड होने के कारण मिलने वाला सपोर्ट यदि टूट जाए तो लटकी हुई चीज़ किसी भी समय नीचे तेज़ रफ्तार से गिर सकती है। तो इस rubric delusions, imaginations, hallucinations, illusions, head is surrounded by fire को लिटरली समझें तो AMMON MUR पेशेंट को यह गलतफहमी होती है कि उसके सिर को चारों तरफ से आग ने घेर रखा है। लेकिन इस रूब्रिक का मेटाफोरिकल मीनिंग ये है कि AMMON MUR पेशेंट के अनुसार जब भी पेशेंट कोई फैसला लेता है तब पेशेंट को नुकसान पहुंचाने वाले लोग घेर लेते हैं। इसी तरह delusions, imaginations, hallucinations, illusions, sword hanging over head को लिटरली समझें तो AMMON MUR पेशेंट को ये लगता है जैसे उसके सिर के ऊपर तलवार लटक रही है। लेकिन इस रूब्रिक का मेटाफोरिकल मीनिंग ये है कि AMMON MUR पेशेंट के अनुसार उसकी लाइफ में किसी भी समय कोई जानलेवा, खतरनाक या बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाली घटना हो सकती है। Sword hanging over the head ये फ्रेज एक ग्रीक कहानी से ओरिजिनेट हुआ है। चार सेंचुरी बीसी में सिराक्यूज के राजा डियोनीसियस दी एल्डर के दरबार में डेमोक्लीज नाम का एक अटेंडेंट था जो राजा की दौलत और ताकत को देखकर हमेशा ये कहता था कि राजा कितने खुशकिस्मत हैं। इसलिए डियोनीसियस ने डेमोक्लीज से कहा कि एक दिन के लिए उन दोनों को अपनी अपनी जगहों की अदला बदली करनी चाहिए। डेमोक्लीज ने ये बात मान ली, लेकिन जब वो डाइनिंग टेबल पर खाना शुरू करने जा रहा था तब उसने देखा कि घोड़े के बाल से अटैच्ड एक तेजधारी तलवार ठीक उसके सिर के ऊपर लटक रही थी। डर के मारे जब डेमोक्लीज ने यह बात राजा डियोनीसियस को बताई तब राजा ने उसे कहा कि वो SWORD राजा को हमेशा ये बात याद दिलाती है कि किंग होने के बावजूद किसी भी समय राजा के साथ जानलेवा घटना हो सकती है। तो इस कहानी के अनुसार तलवार का राजा के सिर के ऊपर लटके रहना पावर और हाई पोजीशन के साथ मिलने वाली इनसिक्योरिटी और ख़तरे को दर्शाता है। लेकिन आज इस मुहावरे को हमेशा मौजूद रहने वाले डेंजर, डिजास्टर या मिसफॉर्च्यून की पॉसिबिलिटी के लिए यूज़ किया जाता है।
एग्जाम्पल वन, तीस साल का मेल पेशेंट बोला, डॉक्टर मुझे बार बार सर्दी खांसी की तकलीफ होती रहती है। ईएनटी डॉक्टर ने बताया कि मुझे एलर्जी की प्रॉब्लम है, उसके लिए मैं दवा ले रहा हूँ, जिससे कभी ठीक लगता है तो कभी तकलीफ में कोई फ़र्क नहीं महसूस होता। फिर पेशेंट बोला, डॉक्टर मैं एक स्टॉक ब्रोकरेज फर्म में काम करता हूँ। शेयर मार्केट से जुड़े मेरे एनालिसिस और डिसीजंस यूजुअली करेक्ट होते हैं, इसलिए मेरे आसपास के लोग शेयर्स को बाय या सेल करने के मेरे फैसलों को मानते हैं और फॉलो भी करते हैं, लेकिन साथ ही वो लोग मुझसे बहुत जलते हैं। जब भी मेरी प्रेडिक्शन सही होती है तब उनके चेहरे देखने लायक होते हैं, मानो जैसे सब मन में मेरे बारे में ये कह रहे हों कि धत तेरे की, इस बार भी मेरा जजमेंट सही निकला। इसलिए वो लोग यही चाहते हैं कि कुछ ऐसा हो जाए जिससे कि कंपनी मुझे जॉब से निकाल दे ताकि मेरे करियर का दी एंड हो जाए। इसी तरह घर में सबसे बड़ा होने के नाते मैं ही ज़्यादातर फैसले लेता हूँ, लेकिन मेरे परिवार के सभी लोग एक साथ हो जाते हैं और मेरे डिसीजंस को हमेशा बहुत बुरी तरह से क्रिटिसाइज़ करते हैं। अब मेरे छोटे भाई ने मुझे फ़ोन पर आपसे बात करते हुए सुन लिया था कि मैं होम्योपैथिक इलाज करवाना चाहता हूँ। बस हो गया घर में बवाल। घर के सभी लोग मेरे डिसीजंस में दोष निकालने लगे कि मैं ये दवा क्यों लेना चाहता हूँ। उन सबने एक साथ मुझे ऐसे घेर लिया कि अपने फैसले पर अटल रहना और उनके इस चक्रव्यूह को तोड़ना मेरे लिए किसी अग्नि परीक्षा से कम नहीं था। मैंने उन्हें समझाया, लेकिन वो मानने के लिए तैयार ही नहीं थे। फाइनली मुझे गुस्सा आया, लेकिन कुछ कहने की बजाय मैं बस चुपचाप उन लोगों को देखता रहा। हालांकि मैं उन पर चिल्ला सकता हूँ, लेकिन यूजुअली मुझे चुप रहना बेहतर लगता है। मेरा चेहरा और मेरी चुप्पी देखकर वो लोग समझ गए कि अब इस बात को यहीं ख़त्म करना सही है। फिर पेशेंट बोला, ये सब मेरे डैड की वजह से हो रहा है। मैं उन्हें हमेशा भगवान की तरह पूजता था, लेकिन मेरी मम्मी की मौत के बाद उन्होंने दूसरी शादी की और मेरे लिए सौतेली माँ ले आए। तब से मुझे यही लगता है कि मेरा बाप देवता नहीं बल्कि दानव है, जिसने मेरे जज्बातों की भी परवाह नहीं की, बल्कि सौतेली माँ और सौतेले भाई बहन का बोझ मुझ पर सौंप कर मर गया। इसलिए रब करे मेरे बाप जैसा राक्षस नर्क की आग में जले। अब तो ऐसा हाल हो गया है कि अक्सर खांसी आने पर मुझे नींद जल्दी आती नहीं। जब ये तकलीफ़ मुझे नहीं थी तब मुझे पलंग पर लेटते ही नींद आ जाती थी, लेकिन अब इस खांसी के कारण मुझे कम से कम एक घंटे के बाद नींद आती है। कॉफ सिरप लेने से भी मुझे नींद 15 से 20 मिनट के बाद ही आती है।
मैं अक्सर सपनों में ये देखता हूँ कि मुझे अपनी बीमारी के इलाज के लिए किसी डॉक्टर के पास पहुँचना है, लेकिन मुझे रास्ता नहीं मालूम। मैं लोगों से पूछता भी हूँ कि डॉक्टर का क्लिनिक कहाँ है और वहाँ जाने के लिए मुझे कौन सी ट्रेन या बस लेना चाहिए, लेकिन कोई भी मुझे जानकारी नहीं दे पाता। फाइनली बहुत मुश्किलों और तकलीफ़ों के बाद मैं डॉक्टर के क्लिनिक तक पहुँचता हूँ। इसी तरह मुझे अक्सर ऐसा लगता है जैसे इस बीमारी को ठीक करने में भी मुझे बहुत सारी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ रहा है। फाइनली पेशेंट बोला, मैं दो डॉक्टर्स को अपनी इस तकलीफ़ के बारे में बता चुका हूँ, लेकिन उन दोनों ने मुझे ये नहीं कहा कि मैं ठीक हो जाऊँगा। माना एलर्जी की तकलीफ़ पूरी तरह ठीक नहीं हो सकती, लेकिन कम से कम वो लोग मुझे इतना तो कह ही सकते थे ना कि उनकी दवा से मैं अच्छा हो जाऊँगा। इतना बोलने में उन्हें क्या प्रॉब्लम है? इसलिए उनकी दवा से थोड़ा ठीक लगने पर भी मैं उनके पास फॉलोअप के लिए नहीं गया। तो इस केस में जब भी पेशेंट शेयर मार्केट को एनालाइज करने के बाद कोई डिसीजन लेता है, तब उसके साथ काम करने वाले लोग बहुत अपसेट हो जाते हैं। पेशेंट के प्रेडिक्शंस सही होने पर लोग और उनके चेहरे पेशेंट के प्रति खींच, जलन और नफरत दर्शाते हैं। साथ ही ये आसपास वाले लोग पेशेंट के करियर को पूरी तरह डिस्ट्रॉय होते हुए देखना चाहते हैं। इसी तरह घर में भी पेशेंट को अपने डिसीजंस के लिए बहुत क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ता है। फैमिली मेंबर्स अपनी नाराज़गी एक्सप्रेस करने के लिए पेशेंट को घेर लेते हैं और उन्हें समझाना पेशेंट के लिए एक बहुत ट्रबलसम एक्सपीरियंस हो जाता है। यहाँ हेट्रेड, जेलसी और सिवियर क्रिटिसिज्म फायर के समान है जो डिस्ट्रक्टिव नेगेटिविटी का प्रतीक है। इसलिए ये रूब्रिक है delusions head is surrounded by fire. गुस्सा आने पर पेशेंट अपने इमोशंस को वर्बली एक्सप्रेस करने की बजाय चुप रहना पसंद करता है, जबकि वो बिंदास अपने परिवार वालों पर चिल्ला सकता है। फिर भी पेशेंट बिना कुछ बोले सिर्फ अपने चेहरे से ही अपना गुस्सा जाहिर कर देता है। इसलिए ये रूब्रिक है ANGER With Taciturnity. पेशेंट अपने फादर को भगवान की तरह वर्शिप करता था, लेकिन जब उसके डैड ने दूसरी शादी की तब पेशेंट के लिए वो देवता समान व्यक्ति डीमन या राक्षस बन गया। अब पेशेंट न सिर्फ अपने पिता को दानव मानता है, बल्कि अपने डैड को नर्क में कड़ी सजा भुगतने का श्राप भी देता है। इसलिए ये रूब्रिक है BLASPHEMY And Cursing. BLASPHEMY मतलब गॉड या फिर जिस इंसान को पेशेंट कभी भगवान की तरह मानता और पूजता था, उसके लिए अपमानित भरे शब्द बोलकर उस देवता का अनादर करना।
एलर्जी से होने वाली खांसी के कारण पेशेंट को सोते समय एक घंटे से पहले नींद नहीं आती और कॉफ सिरप लेने के बाद भी पेशेंट को 15 से 20 मिनट तक नींद आने का इंतज़ार करना पड़ता है। इसलिए ये रूब्रिक है sleep, falling asleep, difficult from coughing. सपने में पेशेंट ये देखता है कि वो कहीं पहुँचना चाहता है, लेकिन जब पेशेंट यात्रा पर निकलता है तब उसे मंजिल पर पहुँचने का रास्ता मालूम नहीं होता है और लोगों से पूछने पर भी उसे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती। इसी कारण डॉक्टर के क्लिनिक तक आने की यात्रा में भी पेशेंट को बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। इसलिए ये रूब्रिक है DREAMS, Journey, Travelling With Difficulties. Patient ये चाहता है कि उसे दवा देने वाले डॉक्टर्स उसे ठीक होने की उम्मीद यानी होप प्रोवाइड करें, लेकिन जब ऐसा नहीं होता है तब पेशेंट बहुत अपसेट हो जाता है। रे ऑफ होप यानी उम्मीद की किरण ना मिलने से पेशेंट डार्क यानी बिना लाइट वाली स्थिति में रहने पर और ज़्यादा नाराज़ हो जाता है। इसलिए ये रूब्रिक है DARKNESS Aggravates. Example 2, 45 years का मेल पेशेंट बोला, डॉक्टर मुझे बीपी की तकलीफ है। मेरे फैमिली डॉक्टर ने 3 दवाइयाँ दी हैं, लेकिन फिर भी मेरा बीपी कम नहीं हो रहा है। 3 एंटी हाइपरटेंसिव मेडिसिन्स के बावजूद भी पेशेंट का ब्लड प्रेशर हाई रहने का मतलब है पेशेंट को रेजिस्टेंट हाइपरटेंशन है। फिर पेशेंट बोला, डॉक्टर मैं एक एमएनसी में अच्छी पोस्ट पर हूँ और मेरे अंडर 25 लोग काम करते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों हमेशा ऐसा लगता है कि ये प्राइवेट कंपनी कब मुझे जॉब से निकाल दे या रिसेशन के कारण मेरी सैलरी कम कर दे। प्राइवेट फर्म में भले ही आप अच्छे पोस्ट पर हो, लेकिन फिर भी इस बात की कोई गारंटी नहीं होती है कि आपका जॉब और सैलरी परमानेंट है। सरकारी नौकरी में ये टेंशन नहीं होता है क्योंकि वहाँ जॉब की सिक्योरिटी हमेशा रहती है, ऊपर से पेड लीव्स और रिटायरमेंट के बाद पेंशन अलग। मैं हमेशा से गवर्नमेंट जॉब ही करना चाहता था, लेकिन कोशिश करने के बावजूद भी मुझे जॉब नहीं मिला। इसलिए आज भी जब मैं ये खबर सुनता हूँ कि किसी को सरकारी जॉब मिल गया, तब मेरे मन में यही इच्छा होती है कि काश मुझे भी गवर्नमेंट जॉब मिला होता तो कितना अच्छा होता। लेकिन ऐसा ना होने के कारण मुझे गवर्नमेंट जॉब्स करने वाले लोगों से बहुत नफरत महसूस होती है, क्योंकि सरकारी नौकरी के जो फ़ायदे उन लोगों को मिलते हैं वो मुझे एमएनसी में काम करने से भी नहीं मिल रहे हैं। इसी तरह जब मेरे फैमिली डॉक्टर ने बताया कि मेरा बीपी दवाइयों के फुल डोजेस देने के बावजूद भी कम नहीं हो रहा है, तब मुझे ऐसा लगा कि मेरे हेल्दी रहने की भी कोई गारंटी नहीं है। कब कौन सा स्ट्रेस मेरे बीपी को हाई कर दे और मेरी मौत का कारण बन जाए, ये कहा नहीं जा सकता।
फिर पेशेंट बोला, डॉक्टर कभी कभी काम का स्ट्रेस मुझ पर इतना हावी हो जाता है कि मैं अपने पेरेंट्स को गालियाँ तक देना शुरू कर देता हूँ कि उन लोगों ने अपने जान पहचान वालों के ज़रिए मुझे सरकारी नौकरी क्यों नहीं दिलवाई। माँ बाप होकर अपने बच्चे के लिए इतना भी नहीं कर सकते क्या? बस दुनिया के सामने खुद को पोटेंट और फर्टाइल साबित करने के लिए बच्चे पैदा कर देते हैं, लेकिन अपने किड्स के बेहतर भविष्य के लिए कुछ नहीं करते। इस पर पेशेंट की वाइफ बोली, डॉक्टर, एक दिन हमारे पड़ोसी मिठाई का डिब्बा देने घर आए क्योंकि उनके बेटे की सरकारी नौकरी लगी थी। इस पर डॉक्टर, आपको यकीन नहीं होगा, हस्बैंड ने पड़ोसी के सामने ही अपने पेरेंट्स को भला बुरा कहना शुरू कर दिया। इतना ही नहीं, पति ने मिठाई भी लेने से इनकार कर दिया क्योंकि उन्हें फिर से यही लगा कि दूसरों को गवर्नमेंट जॉब मिल गया लेकिन उन्हें नहीं मिला। फाइनली हम इन्हें जैसे तैसे कमरे में ले गए, वरना पता नहीं ये अपने ही माँ बाप के बारे में और क्या क्या अपशब्द बोलते रहते। फिर पेशेंट बोला, डॉक्टर, जब बीपी हाई होता है तब अक्सर मेरा सिर दर्द करने लगता है। उस वक्त मैं बहुत चिड़चिड़ा हो जाता हूँ और दवा लेने के बाद जब सिर दर्द कम होता है तभी मेरी खींच दूर होती है। इतना ही नहीं डॉक्टर, अब मुझे हंसना भी अच्छा नहीं लगता। टीवी पर कॉमेडी सीन्स देखकर पूरा परिवार हंसता है, लेकिन मुझे कुछ फनी महसूस ही नहीं होता और इसलिए मुझे हंसी नहीं आती। पिछले कई दिनों से मैंने नोटिस किया है कि मैं बहुत स्ट्रेस्ड, सीरियस और उदास रहता हूँ, जो अच्छी बात नहीं है। इसलिए डॉक्टर, अगर आपके पास कोई ऐसी दवा है जिससे मेरी मायूसी दूर हो जाए और मेरा चेहरा खिल उठे तो मुझे वो मेडिसिन ज़रूर दीजिए। साथ ही डॉक्टर, मुझे ये भी बताइए कि आखिर मेरा बीपी कम क्यों नहीं हो रहा है। तो इस केस में पेशेंट को अपने जॉब और हाई बीपी दोनों के बारे में यही विचार आते हैं कि उसके साथ इन दोनों इश्यूज़ के कारण किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है, यानी पेशेंट अपने जॉब में सेफ और सिक्योर महसूस नहीं करता। इसी तरह रेजिस्टेंट हाइपरटेंशन के कारण पेशेंट को ये लगता है कि उसके हेल्थ की भी कोई गारंटी नहीं है। इसलिए इन दोनों फीलिंग्स के लिए कॉमन रूब्रिक है delusions sword hanging over head. यहाँ सिर के ऊपर तलवार लटकने का मतलब है कि पेशेंट हर समय जॉब से निकाले जाने की या हाई बीपी के कारण स्ट्रोक से मौत हो जाने जैसी नुकसानदायक पॉसिबिलिटीज महसूस करता है। पेशेंट को गवर्नमेंट जॉब चाहिए था, लेकिन उसे वो नौकरी नहीं मिली। इसलिए सरकारी नौकरी करने वाले लोगों को देखकर पेशेंट जॉब हासिल करने की इच्छा एक्सप्रेस करता है, लेकिन ऐसा न हो पाने के कारण उसे उन लोगों से नफरत हो गई है। इसी तरह जब पेशेंट का पड़ोसी अपने बेटे की सरकारी नौकरी लगने की खुशी में मिठाई देने आया, तब पेशेंट ने अपनी नफरत को एक्सप्रेस करते हुए स्वीट्स के बॉक्स को लेने से भी इनकार कर दिया।
इसलिए ये रूब्रिक है ENVY AND Hate. सरकारी नौकरी न मिल पाने के लिए पेशेंट अपने माता-पिता को दोष ही नहीं बल्कि गालियां भी देता है। पेशेंट का ये डिस्प्लेजर उसकी वाइफ ने भी कंफर्म किया, क्योंकि पेशेंट ने पड़ोसी के सामने भी अपने पेरेंट्स के लिए बैड वर्ड्स यूज़ किए थे। इसलिए ये रूब्रिक है abusive children, children insulting parents. सिरदर्द के दौरान पेशेंट चिड़चिड़ा हो जाता है, इसलिए ये रूब्रिक है IRRITABILITY During Headache. पेशेंट को फनी मूवीज देखने पर भी हंसी नहीं आती, इसलिए ये रूब्रिक है LAUGHING Never. पेशेंट ने खुद के बारे में ऑब्जर्व किया है कि वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड और ग्लूमी रहने लगा है, इसलिए ये रूब्रिक है INTROSPECTION. INTROSPECTION का मतलब है आत्मनिरीक्षण, जिसमें इंसान खुद के बिहेवियर और उसमें आने वाले चेंजेस पर ध्यान देता है और फिर उन ऑब्जर्वेशंस को एनालाइज करने के बाद अपनी पर्सनालिटी के बारे में किसी कंक्लूजन पर पहुंचता है। पेशेंट डॉक्टर से ऐसी दवा चाहता है जो उसकी लाइफ से सैड और डिप्रेस्ड फीलिंग्स को दूर कर दे और पेशेंट के चेहरे पर मुस्कान ले आए। साथ ही पेशेंट डॉक्टर से अपने बीपी की प्रॉब्लम का कारण जानना चाहता है, इसलिए इन दोनों फीलिंग्स के लिए कॉमन रूब्रिक है LIGHT Desire For. यहाँ लाइट शब्द का मतलब है एक हंसता मुस्कुराता हुआ ब्राइट या चमकता चेहरा जो रौनक और खुशहाली का प्रतीक होता है। साथ ही लाइट का मतलब है बीमारी के कारणों पर रोशनी डालना। So to summarise, AMMONIUM MURIATICUM patient के मन में दूसरों की भलाई को लेकर बहुत मीनिंगफुल और अच्छे विचार आते हैं। साथ ही पेशेंट बिना अपने निजी फायदे के यानी निस्वार्थ रूप से मानव कल्याण के लिए दूसरों की मदद भी करता है। लेकिन जब पेशेंट के इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स में प्रॉब्लम्स आते हैं तब हर्ट होने के बावजूद पेशेंट अपने गुस्से को अपने अंदर रोकने पर मजबूर हो जाता है और ऐसा करने के कारण ही पेशेंट बीमार हो जाता है। इसी तरह पेशेंट चाहकर भी अपने दुख को आंसुओं के द्वारा एक्सप्रेस नहीं कर पाता, इसलिए अब उसे अपनी फैमिली और कुछ स्पेसिफिक तरह के लोग अच्छे नहीं लगते। जब ये डिसलाइक बढ़ जाती है तब पेशेंट हर इंसान को शक की नज़र से देखने लगता है और वो सभी को हेट करने लगता है। अब पेशेंट को ये भी महसूस होने लगता है कि जिन लोगों से उसे नफरत है वो लोग पेशेंट का कत्ल करने वाले हैं। इसलिए अब पेशेंट अपनी प्रेजेंट प्लेस ऑफ लिविंग को छोड़कर किसी नई जगह पर चले जाना चाहता है।
thoughts thoughtful, benevolence, anger suppressed from, weeping cannot weep though sad, family aversion to, aversion to certain persons, misanthropy, delusions that he would be murdered, and travel desire to. AMMONIUM MURIATICUM दवाई इन दोनों रूब्रिक्स में मौजूद है, तो इनके डिफरेंसेस को समझते हैं। ANGER With Taciturnity. Taciturnity का मतलब है अपने मन की बातें सिर्फ अपने तक रखना और दूसरों से कम्युनिकेट ना करना। तो जैसा मैंने एग्जाम्पल वन में बताया, गुस्सा आने पर पेशेंट अपने फैमिली मेम्बर्स पर बिना डरे चिल्ला सकता है, लेकिन वो अपने गुस्से को वर्बली एक्सप्रेस करने की बजाय कुछ नहीं कहता है, यानी अपना डिस्प्लेजर शब्दों के जरिए ना सही सिर्फ अपने चेहरे से एक्सप्रेस करता है। ANGER SUPPRESSED FROM, ये रूब्रिक का एक्चुअल मीनिंग है ailments from anger suppressed. Suppress, इस शब्द का मतलब है किसी फोर्स या अथॉरिटी के द्वारा इमोशंस को कंट्रोल करना और उसे एक्सप्रेस करने से खुद को रोक लेना। तो इस रूब्रिक ANGER SUPPRESSED FROM का मतलब है कि पेशेंट को गुस्सा आया और वो उसे एक्सप्रेस भी करना चाहता था, लेकिन किसी कारण से पेशेंट को अपना गुस्सा अपने अंदर रोकना पड़ा और इसलिए पेशेंट बीमार हो गया। एग्जाम्पल, पेशेंट बोला, डॉक्टर फाइल में एक गलती के कारण मेरे बॉस ने मुझे बहुत डांटा। मन में तो आया कि अपने खड़ूस बॉस को बोलूं कि मैं उसका गुलाम नहीं हूं जो वो मुझे कुछ भी बोलता रहे। साथ ही ऐसा लगा कि उसे ये भी कहूं कि पहले खुद जाकर बेसिक मैथ्स सीख कर आए, फिर मेरे काम में मिस्टेक्स निकाले। लेकिन क्या करूं डॉक्टर, नौकरी का सवाल है ना। बॉस को उल्टा जवाब दिया तो फिर मेरा जॉब चला जाएगा, इसलिए चुप रहना पड़ा। लेकिन इसके बाद से ही मेरी तबीयत ख़राब होने लगी। तो यहाँ पेशेंट अपने डिसप्लेजर को स्ट्रांगली एक्सप्रेस करना चाहता था, लेकिन पेशेंट को ये भी पता है कि अपने एंगर को एक्सप्रेस करने पर उसे नुकसान होगा, इसलिए ना चाहते हुए भी पेशेंट को अपना गुस्सा सप्रेस करना पड़ा। तो ANGER With Taciturnity में पेशेंट को अपनी नाराज़गी एक्सप्रेस करने में कोई प्रॉब्लम्स का सामना नहीं करना पड़ता है, लेकिन फिर भी वो हैबिचुअली कुछ कहता नहीं है और चुप रहता है, इसलिए ये रूब्रिक यूजुअली पेशेंट का रिएक्शन दर्शाता है। लेकिन ANGER SUPPRESSED FROM इस रूब्रिक में जब पेशेंट को किसी मजबूरी के कारण अपने गुस्से को एक्सप्रेस करने से खुद को रोकना पड़ता है, तब पेशेंट बीमार हो जाता है, इसलिए ये रूब्रिक पेशेंट की बीमारी का कॉजेटिव फैक्टर है।
इसी तरह AMMONIUM MURIATICUM दवाई इन दोनों रूब्रिक्स में भी मौजूद है, तो इनके डिफरेंसेस को समझते हैं। डार्क या DARKNESS, इस शब्द का मतलब है अंधेरा, यानी एक ऐसी जगह जिसमें लाइट या रोशनी मौजूद नहीं है। लाइट शब्द लैंप या बल्ब से मिलने वाली ग्लो या ब्राइट रोशनी के लिए यूज़ किया जाता है। इसी तरह रे ऑफ होप का मतलब है उम्मीद की किरण। तो जब पेशेंट को किसी बात के बारे में जानकारी नहीं मिलती तो उसे अंधेरे में रखे जाने का एहसास होता है। इसी तरह पेशेंट चाहता है कि डॉक्टर या अन्य लोग उसके मन में उसकी बीमारी के ठीक हो जाने की उम्मीद जगाएँ, लेकिन जब ऐसा नहीं होता है तब पेशेंट डार्क स्टेट में रह जाता है और इसी कारण वो अपसेट हो जाता है। Fear of dark. Example, patient बोला, डॉक्टर मेरे सोनोग्राफी की रिपोर्ट में कोई डरने वाली बात तो नहीं लिखी है ना? मैं दूसरे डॉक्टर के पास भी गया था, लेकिन उन्होंने भी मुझे मेरी बीमारी के बारे में कोई जानकारी नहीं दी, इसलिए मुझे टेंशन हो रही है। तो यहाँ पेशेंट को नॉलेज की लाइट नहीं मिल रही है और इसलिए वो डार्क स्टेट में डर महसूस कर रहा है। DARKNESS एग्रेवेट्स। जैसे मैंने एग्जाम्पल वन में बताया, पेशेंट ये चाहता है कि डॉक्टर उसे उम्मीद प्रोवाइड करें कि वो ठीक हो सकता है। बीमारी क्योरेबल हो या इनक्योरेबल हो, पेशेंट को सिर्फ ये रे ऑफ होप चाहिए। लेकिन जब ऐसा नहीं होता तब अपनी बीमारी से ऑलरेडी परेशान पेशेंट और भी ज़्यादा अपसेट हो जाता है। यहाँ पेशेंट को डर नहीं लगता है, बल्कि नाराज़गी महसूस होती है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये रूब्रिक्स और इनमें मौजूद AMMONIUM MURIATICUM दवाई समझ आई होगी। एक डॉक्टर ने मेरे फॉस्फोरिक एसिड वीडियो के कमेंट्स सेक्शन में इस रूब्रिक को एक्सप्लेन करने के लिए कहा था, तो मैं इस सवाल का जवाब इस वीडियो में प्रोवाइड कर रहा हूँ। डांसिंग अनकॉन्शियस, ये रूब्रिक डॉक्टर केंट की रेपर्टरी में दिया गया है और इसमें सिर्फ फॉस्फोरिक एसिड दवाई दी गई है। डांस या डांसिंग, इस शब्द का मतलब है नाच या नृत्य, जिसमें एक इंसान म्यूजिक पर रिदमिक बॉडी मूवमेंट्स के द्वारा अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करता है। इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने से व्यक्ति थक जाता है, फिर भी उसको ये प्रोसेस बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह डांसिंग टू समवन्स ट्यून्स, यानी किसी के इशारों पर नाचना, इन मुहावरों का मतलब है कि बिना ऐतराज़ किए दूसरों की हर इच्छा पूरी करना, भले ही वो सही हो या गलत। इस सिचुएशन में पेशेंट एक गुलाम या नौकर की तरह दूसरों को खुश करने की कोशिश में उनकी हर बात या डिमांड को पूरा करने में बिजी रहता है।
अनकॉन्शियस। इस शब्द का मतलब है एक ऐसी कंडीशन जिसमें इंसान को ये बिल्कुल भी पता नहीं होता है कि उसकी लाइफ में और उसके आसपास क्या हो रहा है। एक कॉन्शियस व्यक्ति अपने होश हवास में होने के कारण अपने आप को और आसपास के इवेंट्स को ऑब्जर्व करता है, हालातों में होने वाले चेंजेस नोटिस करता है और इसी जानकारी को एनालाइज करने के बाद उचित फैसले लेता है। लेकिन एक अनकॉन्शियस इंसान किसी भी बात के बारे में अवेयर नहीं होता है। जब लोग इस अनकॉन्शियस व्यक्ति को जगाने की कोशिश भी करते हैं, तब भी वो जागता नहीं है, मतलब वो उसी अनअवेयर स्टेट में बना रहता है। तो इस रूब्रिक का मतलब है कि फॉस्फोरिक एसिड पेशेंट को डांस करते समय ये बिल्कुल भी मालूम नहीं होता है कि वो नाच रहा है। यानी पेशेंट इस बात से बिल्कुल अनअवेयर है कि वो अपनी मर्जी से नहीं बल्कि किसी और की इच्छाओं के अनुसार काम कर रहा है। एग्जाम्पल, पेशेंट की वाइफ बोली, डॉक्टर, हस्बैंड अपने बच्चों से इतना प्यार करते हैं कि वो उनकी हर विश पूरी करना चाहते हैं। एक दिन हमारे 12 साल के बेटे ने नया आईफोन मांगा जो एक लाख रुपए का है। तो आपको यकीन नहीं होगा डॉक्टर, हबी ने अपनी फिक्स्ड डिपॉजिट को मैच्योरिटी डेट से पहले बंद कर दिया और उस रकम से बेटे के लिए आईफोन ले आए। मेरे समझाने पर भी पति को ये रियलाइज ही नहीं हुआ कि 12 साल के लड़के को इतना महँगा फ़ोन देना गलत है। इसी कारण बच्चे बिगड़ रहे हैं। वो कुछ ना कुछ मांगते रहते हैं और पेशेंट बिना किसी ऑब्जेक्शन या डिसएग्रीमेंट के उनकी हर इच्छा पूरी करने में बिजी रहते हैं, सिर्फ इसलिए ताकि बच्चे खुश रहें। तो यहाँ पेशेंट अपने बच्चों को खुश करने की कोशिश में इतना इन्वॉल्व्ड है कि वो उनकी हर इच्छा तुरंत मान लेता है और उन्हें वो चीज़ लाकर देता है। यानी मेटाफोरिकली पेशेंट बच्चों के इशारों पर नाच रहा है। पेशेंट को ये मालूम है कि ऐसा करने से बच्चे खुश हैं, लेकिन बीवी के समझाने के बावजूद पेशेंट को इस बात का एहसास ही नहीं होता कि बच्चों की हर विश को पूरा करना गलत है। पिता होने के नाते भी पेशेंट को अपने बच्चों की सही और गलत डिमांड्स के बीच का फ़र्क मालूम होना चाहिए। साथ ही पेशेंट को गलत बातों पर ऐतराज़ जताकर अपने किड्स को समझाना चाहिए, लेकिन वो खुद इस बात से अनअवेयर है कि असल में उसके बच्चे उसे कंट्रोल कर रहे हैं। यानी पेशेंट को इस बात का होश ही नहीं है कि वो अपने बच्चों के इशारों पर नाच रहा है। इसलिए ये रूब्रिक है dancing unconscious. Phosphoric acid patient दूसरों को खुश रखना चाहता है ताकि बदले में उसे भी प्यार और अपनापन मिले, लेकिन इस कोशिश में पेशेंट अपनी सारी एनर्जी और रिसोर्सेज खर्च कर देने के कारण टायर्ड और एग्जॉस्टेड फील करता है। जब पेशेंट को दूसरों से मनचाहा प्यार नहीं मिलता तब वो डिसअपॉइंटेड फील करता है, ब्रूड करने लगता है और फाइनली होपलेस हो जाता है।
मैंने अपने फॉस्फोरिक एसिड वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप उसे भी रेफर कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक और शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो या होम्योपैथी से जुड़े आपके कोई भी सवाल हो या आप फीडबैक देना चाहें तो मुझे कमेंट्स में बताएं। मैं आपके सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you for watching.